आईये हम आया है केमुर्जिले के भववापरखंड के दतियांगाव में दतियांगाव में परविन कुमार पतेल जी हैं इनसे आज आपको रूब वह कराते हैं इनका इच्छा है कि पंचाई समीति सरश बने यहां के वर्तमान पंचायद समिती सरस लियाकत अंसारी भोलाजी है भोलाजी पांच साल तक और पिछले साल भी बीडिसी रह चुके हैं उनके दोरा कराय हुए कारजोग पर संतुष्ट नहीं है पर उनकुमार उनके ब्रूद कमर कश चुके हैं इनकी इच्छा है कि बतरी पंचायद के दिर्थिय भाग से चुनाव लड़कर भववा पर्खंड में पर्खंडों की हर समस्याओं को जनहित में काल करने की एक सपना दिखे हैं सब अंदर इच्छा होती है एक सपना होता है कि हम कोई न कई किसी ने रुप में समाई सेवा करें इवाद है उनकी एक सपना है कि में पन्चाय सम्थी सरस बन कर मैं समाज का और परखंड का सेवा करूं। तो परविण जी बताईए कि अगर पन्चाय सम्थी सरस बनते हैं तो किस शुप में समाज के सेवा करेंगे। वे जवा हम लोग पहले से भी लगे हुए हैं Craig करने के कारण एह हमारे पंचायत में कमियां Edward ce जो ब्लोक में हम लोग जाते हैं आई जाती निवास भी पैसे पभनता है और पैखाना के शोचाले का भी पैसा उसी कि आदमी को भुफतान हुआ कि जो आदमी कंप्यूटर अप्रेटर से किसी से किसी से मिला जुला रहता है उसी लोग का पैसा निकला हुआ है हमारे पंचायत में जो शरीफ हैं जो ब्लॉक नहीं देखें नहीं जाते हैं कुछ हम लोग के किसान हैं कुछ गरीबे कास्ट के है लोग नहीं अपने ब्लोग पर जा पाते हैं, उसके कारण उसका हमने सुची तयार किये हैं, और सुची तयार करने के साथ डियम साहथ से और डिडी सी से बात भी किये हैं, और बोले हैं कि इसका भी पैसा हम भुपतान करा देंगे, 15-20 दिन का समय भी मांगे हैं, और गरीब लोग को काम में इतना कष्ट होता है, कि ब्लोग पर हम लोग जीत कर जाएंगे, तो ये गरीबों के कागजी करवाई में परकिरिया में कहीं घुसखोरी बंद करा देंगे, हम लोग के ये वादा है, कि जो भी घुसखोरी लेने का काम करेंगे अपरेटर, कोई भी हो, CEO हो, हम लोग कहीं भी नाच तमासा देखने चले जाते हैं, इसकूलों में कभी अपने बच्चा को सिच्छा पर ध्यान नहीं देते हैं, यहां कभी सिच्छा विभाग के डियो साहिब आ रहा हैं, न कभी कलटर साहिब को नजर अंदाज है, सहर के हम लोग 5 किलो मीटर दूर हैं मगर हम लोग की इस्तिती अधावरा से भी बेकार है, हम लोग के बच्चा के पास आप जाएएगा तो कोई ग्यान नहीं है, हमारा सोच है कि जित दिन हम BDC बनेंगे, उसको जिला अफ्तर पर कोई खेल, रोमान्चक, कोई भी वेजना में हम सामिल करने का काम करेंगे, जिल जीतेगी, नेहा कुमारी जीतेगी, तो ब्लोग पर मुखी का दावदारी भी किया जाएगा, हम लोग के यहीं पंचायत के लिए काबार और दतियाओं के जनता को हम धन्य बात देना चाहते हैं, हम जीत कर जाएंगे, तो ब्लोग पर मुखी कोई पैसे पर लड़ता है, हम हमने अपने बेभार और कल्प करते हैं, कि अपने बिचार धारा से चुनाव जीत कराएंगे, ब्लोग पर मुखी का, एक ची बताएगे, कहमर जिले में, खासकर बतरी पंचायत में, ओपिल्टी घोशित कर दिया गया है, सवचाले मुक्त गा, जबकि आपके सड़कों पर सवचाले खुला यहां मिलने का कारण यही है, कि सवचाले किसी को सोख नहीं लगा है कि बाहर जाएं, किसी को पैसा मिला हुआ है, तो एक ही पैखाना पर तीन बार पैसा मिल गया है, अज जिसके घर पैखाना भी बना है और पैसा भी नहीं मिल पाया है, किसी का भी बना भ रहने के लिए घर नहीं है अभी हमारे गाह में घुमियेगा तो कितने लोग को रहने के घर नहीं है उसको भी आदमी दूसरे नजरिया से देखते हैं हाँ सवचाले का जो मुक्त नहीं है उसको जाने के लिए हमने मना करते हैं कि हम लोग रोड़ पर न जाएं किसानों के खे का बात नहीं समझ पाते हैं अमारे यहां जल लोजना के इस्तिती हो ही है कि जब तक बैठा है तब तक सब लोग वाड कमिस्नर हो कोई भी विभाक अधिकारी हो कोई ध्यान देने नहीं आया है कभी पानी मिलता एक जुआर तो पुड़ा रोड पर बहता रहता है किसी के घर अभी कितना वाइरिंग भी नहीं हुआ है तूटी एक बार जो खोला उटूटी गया यही तो नल जल का इस पर एकदम कड़ाई से एकदम काम करेंगे इस पर एकदम सतंत्र हैं पांच सल कमरमती का पैसा निकाला जा रहा है उसके पाहम एकदम रोक लगाएंगे इसमें कोई दोहमत नहीं है आई आप मिले हैं इवान अटा से इनकी इच्छा है इनकी हार्दिक है